इस बीच बड़ी खबर लखनों से मिल रही है जहां लखनों के मलिहाबाद में ट्रिपल मडर की वारदात सामने आई है वहीं फरीद की पतनी बेटे और चाचा की गोली मार कर हत्या की गई है बड़ी खबर लखनों से जहां आरोपी ललन खान ने वारदात को अंजाम दिया है जहां चार साथियों के साथ वारदात को अंजाम देकर मौके से फरार हो गया है वहीं पुलिस ने घटना में इस्तिमाल थार गाड़ी बरामत की है और इसी के साथ आपको बता दे कि लाइसेंसी असलहा भी पुलिस ने बरामत किया है जहां मलीहबाद कोतवाली के मौहमत नगर का ये पूरा मामला है आपको बताने कि हिस्ट्री शीटर ललन पर करेब दो दर्जन मुकद में दर्ज है बड़े खबर लखनव से जहां मलीहबाद में ट्रिपल मडर की वारदार सामने आई है और इसी के साथ आपको लखनव ट्रिपल मडर का अपडेट भी दें जहां मृतिका फरहिन के चाचा ललन और उसके बेटे फरास पर हत्या कारोप है फुटेज में राइफल से फाइरिंग करते दिख रहा ये डाड़ी वाला बुजर्ग ललन है और नीले कपड़ों में जो फाइरिंग करता हुआ दिख रहा है वह है फरास ललन पुराना हिस्टे शीटर बताया गया है वहीं ट्रिपल मडर से देली राइधानी जमीन पैमाईश के विवाद में पती पत्नी और बेटे की हत्या कर दी गई है चचेरे भाई ने बेटो संग इस बारदात को अनजाम दिया है वहीं ताबड तोड फाइरिंग में पती मुनीर पत्नी फरहीन और बेटे हंजला की मौत हुई है ब्रतकों के चचेरे भाई यानि के शिरास और उसके बेटों पर हत्या का आरोप दर्च हुआ है बताने के विवारिते जमीन का SGM कोट में मुकदमा चल रहा था पुलिस को बगैर सूचना दिये पैमाईश के लिए लेकपाल पहुचा था बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लकनो के मलियाबाद में जहां ट्रिपल मडर की वारदार सामने आई है